रूपाली गांगुली और गौरव खन्ना स्टार सीरियल अनुपमा में अमेरिका वाले ट्रैक में अनुज और अनुपमा की कहानी दिखाई जा रही है तो वहीं इंडिया में शाह हाउस में कोई न कोई ड्रामा चलता रहता है। सीरियल के बीते एपिसोड में देखने के लिए मिला था कि यशपाल की मां अनुपमा को अपने घर लेकर जाती है, दूसरी तरफ पाखी की बेटी मकर संक्रांति के फंक्शन से गायब हो जाती है। अब सीरियल में नया ड्रामा होगा। टीटू वनराज के साथ मिलकर पाखी की बेटी को तलाश करने की बात करता है, लेकिन वनराज उस पर भड़क जाता है और फैमिली मैटर से दूर रहने के लिए कहता है। इसी बीच पाखी का गुस्सा डिम्पी पर निकलता है। तभी ड्रामे में अधिक की एंट्री होती है। अधिक वनराज की बैंड बजा देगा। अनुपमा में आगे देखने के लिए मिलेगा कि जब पाखी डिम्पी पर अपना गुस्सा निकाल रही होती है, तभी अधिक अपनी बेटी के साथ वहां पर पहुंच जाता है। अधिक को देखकर वनराज भड़क जाता है, लेकिन अधिक चिल्लाकर बोलता है, मैं महीने में एक बार अपनी बेटी से मिल सकता है। जिस तरह आप मेरे घर अपनी बेटी से मिलने आते थे, उसी तरह मैं भी अपनी बेटी से मिलने आया हूँ। तलाक के नाम पर आपकी बेटी को मैं पैसे हर महीने भेज रहा हूँ, तो मुझे भी मेरी बेटी से मिलने से कोई नहीं रोक सकता। दूसरी तरफ अनुपमा यशपाल की मां के साथ उनके घर पहुंच जाती है। यहाँ पर वह अनुपमा के बाल बनाती है और उसके बालों में परांदा लगाती है। सीरियल में आगे देखने के लिए मिलेगा कि मकर संक्रांति के सेलिब्रेशन में अनुपमा की दीपू से मुलाकात होगी। तब यशपाल की मां अनुपमा को बताएगी कि दीपू उनका छोटा बेटा है। इसके बाद अनुपमा और दीपू बातों में लग जाग जाते हैं। दीपू अनुपमा के हाथों के खाने की तारीफ भी करता है। दूसरी तरफ अधिक वनराज को सुनाना बंद नहीं करता। वह बोलता है, आपकी बेटी ने जो मांगा मैंने दिया, कपड़े ज्वेलरी के बाद इसने तलाक मांगा मैंने दिया। अब मैं अपनी बेटी को नहीं छोड़ूंगा, मैं उसका हक लेकर रहूंगा। इस दौरान पाखी पुलिस कंप्लेंट की धमकी देती है। तब अधिक खुद पुलिस को बुलाने की बात करता है। इतना ही नहीं, वो वनराज और पाखी को कोर्ट लेकर जाने की धमकी देता है, जिस वजह से पाखी परेशान हो जाती है। शो में आगे अनुपमा यशपाल के घर में लोहड़ी का त्योहार मनाती है। तभी उसे वहां पर अनुज दिखता है और वह अपने ही ख्वाबों में अनुज के साथ डांस करती है। सीरियल में आगे देखने के लिए मिलेगा कि अनुज अकेले बैठकर अनुपमा को याद करता है। तभी वहां पर श्रुति आ जाती है और उससे प्यार भरी बातें करने लगती है। तोशु के घर पर किंजल काफी ज्यादा परेशान होती है। वह बार बार तोशु से पूछती है कि वह अनुपमा को कैसे इग्नोर कर सकता है। इन सबको बीच वनराज शाह का पूरा परिवार अधिक से धमकी मिलने के बाद घर पहुंच जाता है। यहाँ पर बाप आखी को खरी खोटी सुनाती है और सुधरने की धमकी दे देती है।
फिलहाल आपकी क्या राय है इस खबर के बारे में, हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं। साथ ही अगर आप नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।